जैसे की तो आप सभी जानते हैं कि भारत की सबसे महत्वकांची परियोजना यानी यूस बैरल प्रोजेक्ट है और इसकी सुरवा 2002 में शुरू ही थी इससे जुड़ी मैं सारा अप्डेट लाता रहता हूँ इसी से जुड़ी न्यू अप्डेट निकल कर आई है चले दोस्त पूर इसकी सेक्टर में कुल 37 पूल और 35 सुरंगे हैं जिनकी लंबा 164 किलो मिटर है SBBI Infrastructure के प्रोजेक्ट मेनेजर नदीन समास ने कहा USBL का बनिहाल एगनी हिस्सा 30 जूम तक पूरा हो जाएगा उन्होंने कहा कि सेक्टर भीविन सुरंगों और कूलों से होकर हुजरता है जादातर काम पूरा हो चुका है करवा गाओं के पास 765 मिटर लंबी गट और कवर सुरंग हर तरह से पूर्ण है Blast Less Track यानि BLT बिछाने का काम अप्रिल के अंतक पूरा होने की उम्मीद है साथी T78 सुरंग का काम भी लगबग पूरा हो चुका है दो किलोमेटर T70D सुरंग का काम भी अगले मैने पूरा होने की संभावना है उन्होंने कहा कि लाइनिंग का काम पूरा होने के बाद BLT का काम 30 मैं तक पूरा कर लिया जाएगा और सुरंग उतर रेलवे को सुप दी जाएगी दो सो बतर किलोमेटर लंबी यूइस बेरल परिजना को 2002 में एक राश्चिय परिजना के रूप में घोसित किया गया था और इस साल के अंद तक पूरा होने की उमीद है रामबन के उपायुक्त मुसर्फ इसलाम ने कहा कि 111 किलोमेटर में से 53 किलोमेटर रामबन जिले में पड़ता है और इसकी लंबाई का 87% सुरंगों से ढखा हुआ है देश में सबसे उची रेलवे सुरंग T-49 का निर्मान इसी जिले में किया गया है बनिहाल कांजी कुन खंड पर इस बेरल द्वारा निर्मित 11.2 किलोमेटर लंबाई की पील 45 सुरंगों पार करते हुए खारे अर्पिचिला और सुपर को जोडने वाली 12.758 किलोमेटर लंबी T-49 सुरंग पर काम पिछले साल 15 फरवी को पूरा किया गया था जमु कस्मिर की उद्धंपूर स्रीनगर बारमुरा रेलवे लाइन यानि USBRL पर्यूजना का काम जून 23 के अन तक पूरा हो जाएगा इस पर्यूजना से बनिहाल से हिंगनी तक का सफर असान हो जाएगा USBRL पर्यूजना का उद्धिस, कस्मिर घाटी का निर्बाद और परिसानी मुक्त कनेक्टिविटी परदान करना है यानि दोस्तो बनिहाल हिगनी खंड का काम जून 23 तक पूरा हो जाएगा और इसकी उद्धाटन भी हो जाएगी तो दोस्तो ये छोटा सा अपडिट आपको कैसा लगा प्लीज कॉमेंट करें अगर वीडियो चलगा तो प्लीज लाइक कर देना और ऐसे ही अपडिट के लिए सस्क्राइब कर देना